नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इस साल के Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने जितने भी क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं और इन सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हल करेंगे। तो चलिए दोस्तों फटाफट से शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, पहला अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों पहला अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस मनाया गया है 27 दिसंबर को। जो संयुक्त राष्ट्र महासभा है इसने जो है 27 दिसंबर 2020 को महामारी की रोकथाम के लिए पहला अंतर्राष्ट्रीय महामारी तैयारी दिवस मनाया है। इस इसे मनाने का जो लक्ष्य है वो महामारी के खिलाफ तैयारी और साझेदारी को बढ़ावा देना है। और देखिए दोस्तों अब से ये हर साल 27 दिसंबर को मनाया जाएगा। नंबर सेकंड क्वेश्चन है, भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान, इसको शॉर्ट में एफटीआईआई कहा जाता है, तो एफटीआईआई का नया चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो दोस्तों एफटीआईआई के नए चेयरमैन बन गए हैं शेखर कपूर। डी ऑप्शन सही हो जाएगा, ये शेखर कपूर का फोटो है। और एक्स्ट्रा फैक्ट को हम डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, सितंबर 2020 को सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने प्रसिद्ध फिल्म निर्देशक शेखर कपूर को भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान यानी कि एफटीआईआई का नया अध्यक्ष नियुक्त किया है। ठीक है, इनका कार्यकाल जो है ये 2023 तक रहेगा। ठीक है, और इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो इन्होंने जो है बीपी सिंह को रिप्लेस किया है। ठीक है, और दोस्तों बात यहाँ पर हुई है एफटीआईआई की, तो जो एफटीआईआई है इसका फुल फॉर्म होता है film and television institute of India, Hindi में इसको कहा जाता है भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान। यदि हम बात करें एफटीआईआई की, तो ये केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अधीन एक संस्थान है। इसकी स्थापना हुई थी 1960 में। इसका हेडक्वार्टर जो है ये पुणे में स्थित है। तो दोस्तों एफटीआईआई के बारे में ये सारी बातें, सारे फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीआरडीओ द्वारा किसे scientist of the year award से सम्मानित किया गया? तो देखिए दोस्तों डीआरडीओ के द्वारा scientist of the year award से सम्मानित किया गया है डॉक्टर हेमंत कुमार को। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों डीआरडीओ ने सफेद दाग की दवा जैसे कई हर्बल उत्पाद को बनाने वाले वैज्ञानिक डॉक्टर हेमंत कुमार को scientist of the year award 2020 से सम्मानित किया है। और देखिए दोस्तों इनको किसको, इनको जो है किसने सम्मानित किया है? तो डीआरडीओ ने किया है। ठीक है, डीआरडीओ का फुल फॉर्म होता है defence research and development organisation, इसको हिंदी में कहा जाता है रक्षा रक्षा अनुसंधान व विकास संगठन। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अंठावन में। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में स्थित है। और वर्तमान में इसके चेयरमैन कौन है? तो डॉक्टर जी सतीश रेड्डी जो हैं ये वर्तमान में डीआरडीओ के चेयरमैन हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हमारा, हाल ही में कौन राज्यसभा के पुनः उपसभापति बने हैं? तो देखिए दोस्तों राज्यसभा के फिर से उपसभापति बन गए हैं हरिवंश नारायण सिंह। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि राज्यसभा के सभापति कौन हैं, तो एम वेंकैया नायडू हैं, ठीक है। जो पदेन उपराष्ट्रपति होते हैं वही जो है राज्यसभा के सभापति होते हैं, लेकिन उपसभापति भी आपको याद रखना है कौन बन गए हैं फिर से, तो हरिवंश नारायण सिंह बन गए हैं, ठीक है। और यदि हम बात करें कि राज्यसभा में विपक्ष के नेता कौन हैं, तो गुलाम नबी आज़ाद जो हैं ये राज्यसभा में विपक्ष के नेता हैं। ये सारी बातें आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लिखी गई पुस्तक क्रिकेट द्रोणा के लेखक कौन हैं? तो देखिए दोस्तों, जो क्रिकेट द्रोणा नामक बुक है इसके राइटर दो लोग हैं, एक तो हैं जतिन परांजपे और दूसरे हैं आनंद वसु। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और एक्स्ट्रा फैक्टर को हम डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो पुस्तक है ये भारत के सबसे प्रसिद्ध क्रिकेट कोचों में से एक वासुदेव जगन्नाथ परांजपे पर लिखी गई है, ठीक है। और इस पुस्तक में सुनील गावस्कर, सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़, रोहित शर्मा जैसे महान क्रिकेटरों के क्रिकेट करियर को आगे बढ़ाने में परांजपे की क्या भूमिका रही, ठीक है, ये इस पुस्तक में बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारतीय उद्योग परिसंघ के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो देखिए दोस्तों, जून 2020 में, जून 2020 में उदय कोटक ने भारतीय उद्योग परिसंघ, इसको शॉर्ट में CII कहा जाता है, तो CII के न्यू चेयरमैन कौन बन गए हैं? तो उदय कोटक बन गए हैं। ये जून 2020 में बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लिखी गई पुस्तक जुगलबंदी दी बीजेपी बिफोर मोदी के लेखक कौन है? तो देखिए दोस्तों, बुक का टाइटल है जुगलबंदी, ठीक है, और इस बुक के राइटर का नाम है विनय सीतापति। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। विनय सीतापति ने इस पुस्तक में जो है भारतीय जनता पार्टी के 100 वर्षों की यात्रा के बारे में बताया है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला पॉलिनेटर पार्क यानी कि परागणकारी पार्क किस राज्य में खोला गया? तो देखिए दोस्तों, देश का पहला पॉलिनेटर पार्क जो है ये खोला गया है उत्तराखंड राज्य में। बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ये है पॉलिनेटर पार्क, ठीक है। और एक्स्ट्रा फैक्टर को हम जान लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसका निर्माण जो है उत्तराखंड के नैनीताल में स्थित हल्द्वानी में 4 एकड़ क्षेत्र में किया गया है। और इस पार्क के निर्माण का उद्देश्य क्या है? तो पॉलिनेटर प्रजातियों के बारे में जागरूकता बढ़ाना और उनका संरक्षण करना, ठीक है। और ये जो पार्क है, यह पार्क जो है परागण प्रजातियों, उनके निवास स्थान एवं परागण प्रजातियों पर प्रदूषण के प्रभाव जैसे विषयों पर शोध करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की मसालेदार हरमल मिर्च को जीआई टैग दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, जो हरमल मिर्च है ये किस राज्य की है? तो ये गोवा की है, ठीक है। और इसको रिसेंटली ही जीआई टैग दिया गया है। और मैं आपको बता दूं कि हाल ही में गोवा के 3 प्रोडक्टों को एक साथ जीआई टैग दिया गया है। 3 प्रोडक्ट कौन कौन से हैं? तो एक तो है मसालेदार हरमल मिर्च, दूसरा है मिंदोली आम और तीसरा है मीठे पकवान खाजे, ठीक है। इन 3 प्रोडक्टों को एक साथ जीआई टैग दिया गया है। तो तीनों प्रोडक्ट गोवा के हैं, याद रखेंगे। इसी क्रम में दोस्तों एक और क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत के किस राज्य के मयूर गुड़ को जीआई टैग दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, जो ये मयूर गुड़ आप देख पा रहे होंगे, ये केरल का है, ठीक है, और केरल के इडुक्की जिले में ये होता है। और देखिए दोस्तों, इस गुड़ में किसी भी प्रकार के केमिकल का उपयोग नहीं किया जाता, ये गुड़ पूर्णतः हस्तनिर्मित होता है, यानी कि हाथ से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, कह रहा है कि जे एस डब्ल्यू सीमेंट के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बन गए हैं? तो दोस्तों जे एस डब्ल्यू सीमेंट के नए ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं सौरभ गांगुली और सुनील छेत्री। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपर्युक्त दोनों। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर 2020 को किसे सीमा सड़क संगठन का महानिदेशक बनाया गया है? तो दोस्तों सीमा सड़क संगठन का महानिदेशक बनाया गया है लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी को। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और एक्स्ट्रा फैक्ट मैं आपको बता दूं तो देखो दोस्तों, 1 दिसंबर 2020 को, कब? 1 दिसंबर 2020 को लेफ्टिनेंट जनरल राजीव चौधरी ने सीमा सड़क संगठन यानी कि बी आर ओ के 27वें महानिदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है। ये जो है ये राजीव चौधरी का फोटो है, ठीक है, और इन्होंने इस पद के लिए जो है जनरल हरपाल सिंह को रिप्लेस किया है, ठीक है। और दोस्तों बात यहाँ पर हुई है बी आर ओ की, तो इसका फुल फॉर्म होता है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, हिंदी में इसको कहा जाता है सीमा सड़क संगठन। स्थापना हुई थी 1960 में, इसका हेडक्वार्टर जो है ये न्यू दिल्ली में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की किस बैडमिंटन खिलाड़ी को I am badminton जागरूकता अभियान के लिए एम्बेसडर चुना गया है? तो देखिए दोस्तों, I am badminton जागरूकता अभियान जो है, सबसे पहले तो आपको इसके बारे में जानना होगा। ये जो है ये बी डब्ल्यू एफ यानी कि बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के द्वारा शुरू किया गया एक जागरूकता अभियान है, ठीक है। और इसका एम्बेसडर किसे चुना गया है? तो पीवी सिंधु को इसका एम्बेसडर चुना गया है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और पीवी सिंधु के बारे में आपको याद रखना है कि आंध्र प्रदेश की एंटी करप्शन हेल्पलाइन की भी ब्रांड एम्बेसडर हैं, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वरिष्ठ आईएएस अधिकारी राजीव बंसल को किस एयरलाइन कंपनी का सीएमडी नियुक्त किया गया है? तो देखिए दोस्तों, जो राजीव बंसल हैं इनको एयर इंडिया का सीएमडी नियुक्त किया गया है। और यदि हम बात करें सीएमडी की तो ये क्या होता है? तो चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर इसका फुल फॉर्म होता है। और दोस्तों जो एयर इंडिया है इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी 1932 में। 1932 में टाटा एयरलाइंस के रूप में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार विश्व में सबसे अधिक सैन्य खर्चा करने वाला देश कौन सा रहा है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि सिपरी की रिपोर्ट के मुताबिक जो अमेरिका देश है, ठीक है, जो अमेरिका देश है ये सेना पर सबसे अधिक खर्चा करता है।
और जबकि सैन्य खर्चे के मामले में चीन जो है ये दूसरे स्थान पर है। और यदि हम बात करें अपना भारत, तो अपना देश भारत जो है ये तीसरे स्थान पर है, ठीक है। भारत जो है ये तीसरे स्थान पर है। और ये रिपोर्ट किसने जारी करी है? तो ये रिपोर्ट जो है ये सिपरी ने जारी करी है। सिपरी का फुल फॉर्म होता है Stockholm International Peace Research Institute. इसी क्रम में एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हाल ही में जारी सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार भारत दुनिया के दूसरे देशों से हथियार खरीदने के मामले में कौन से स्थान पर रहा है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि विदेशों से हथियार आयात करने के मामले में भारत जो है ये दूसरे स्थान पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। विदेशों से हथियार आयात करने के मामले में भारत दूसरे स्थान पर है, जबकि पहले स्थान पर कौन सा है? तो सऊदी अरब जो है ये पहले स्थान पर है, ठीक है। और यदि हम बात करें निर्यात के मामले में, तो निर्यात के मामले में अमेरिका जो है प्रथम स्थान पर है और निर्यात के मामले में अपना देश भारत जो है ये तेईसवें स्थान पर है, ठीक है। तो आयात के मामले में भारत दूसरे स्थान पर है और निर्यात के मामले में भारत जो है ये तेईसवें स्थान पर है। तो ये दोनों रैंकिंग हमें याद होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कबूस बिन सैद जिनका हाल ही में निधन हो गया है, वह किस देश के सुल्तान थे? तो देखिए दोस्तों, जो कबूस बिन सैद हैं ये सुल्तान थे ओमान के। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। और देखिए दोस्तों, कबूस बिन सैद जो हैं ये 1970 से ओमान देश के सुल्तान थे और ये पूरे अरब क्षेत्र में सबसे लंबे समय तक शासन करने वाले अरब नेता थे। और यदि हम बात करें कि ओमान के नए सुल्तान कौन बन गए हैं, तो ओमान के नए नए सुल्तान बन गए हैं हैतम बिन तारिक अल सैयद, ठीक है। तो नए सुल्तान का नाम आपको याद रखना है और जो पुराने सुल्तान थे काबूस बिन सैद, इनका आपको नाम याद रखना है क्योंकि ये पूरे अरब क्षेत्र में सबसे लंबे समय तक सुल्तान रहे हैं, तो इम्पोर्टेंट हो जाता है क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, गीता नागभूषण किस भाषा की साहित्यकार थीं? तो देखिए दोस्तों, जो गीता नागभूषण है ना, ये है साहित्यकार थी कन्नड़ की। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। गीता नागभूषण जो है 28 जून 2020 को इनका निधन हो गया है। ये कन्नड़ भाषा की प्रसिद्ध साहित्यकार थी और इन्हें जो है प्रसिद्ध उपन्यास बुदगु के लिए 2004 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किसे राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग, इसको जो है शॉर्ट में एनएमसी कहा जाता है, ठीक है, तो एनएमसी के फर्स्ट चेयरमैन कौन बनाए गए हैं, पहले अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं? तो देखिए दोस्तों, राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग यानी कि एनएमसी, सबसे पहले इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि जो एनएमसी है इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल मेडिकल कमीशन, ठीक है। और हाल ही में जो है इसने यानी कि मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया का स्थान लिया है, ठीक है। तो इसके जो फर्स्ट चेयरमैन हैं वो कौन बनाए गए हैं? तो इसके पहले चेयरमैन बनाए गए हैं सुरेश चंद्र शर्मा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। चूंकि ये पहले अध्यक्ष हैं, फर्स्ट चेयरमैन हैं, इसलिए क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको आप ज़रूर याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, मिलन नौसेना अभ्यास 2020 का आयोजन किस भारतीय शहर में प्रस्तावित था? तो देखिए दोस्तों, जो मिलन नौसेना अभ्यास 2020 है इसका आयोजन जो है ये विशाखापत्तनम में होना था, ठीक है। लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण जो है इसको स्थगित कर दिया गया है। याद रखना है कहाँ पर होना था ये, ये विशाखापत्तनम में होना था, लेकिन जो है इसको स्थगित कर दिया गया है कोविड नाइन्टीन के कारण। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बिम्स्टेक डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सरसाइज 2020 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो दोस्तों बिम्स्टेक डिजास्टर मैनेजमेंट एक्सरसाइज 2020 जो है इसका आयोजन किया गया है उड़ीसा में, ठीक है। और उड़ीसा के भुवनेश्वर में इसका आयोजन किया गया। और देखो दोस्तों, ये जो एक्सरसाइज है इसमें सभी बिम्स्टेक कंट्रियों ने पार्टिसिपेट किया, ठीक है। और देखो दोस्तों, जो बिम्स्टेक है ना, ये जो है बंगाल की खाड़ी से तटवर्ती या समीपी देशों का एक अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग संगठन है, ठीक है। बिम्स्टेक के बारे में हम और डिटेल को जान लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो बिम्स्टेक है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो Bay of Bengal inti initiative for multi sectoral technical and economic cooperation इसका फुल फॉर्म होता है। हिंदी में इसको कहा जाता है बंगाल की खाड़ी बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग उपक्रम। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ संतानवे में। इसका हेडक्वार्टर जो है ये ढाका बांग्लादेश के अंदर स्थित है। इसमें जो है सात सदस्य देश हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन स्टैटिक Gk में भी पूछा जाता है कि बिम्स्टेक में कितने सदस्य देश हैं, तो सात सदस्य देश हैं। एक तो बांग्लादेश, दूसरा भूटान, तीसरा भारत, चौथा नेपाल, पांचवा श्रीलंका, छठवां म्यांमार और सातवां जो है ये थाईलैंड है, ठीक है। तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर ये सारी चीज़ें आप नोट डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुक्ति कारवां अभियान को शुरू किया है? तो दोस्तों मुक्ति कारवां अभियान जो है ये शुरू किया है राजस्थान राज्य सरकार ने। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इससे बनने वाली हम सभी एडिशनल इन्फॉर्मेशन को देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, मुक्ति कारवां अभियान जो है ये बाल तस्करी, जबरन श्रम एवं बच्चों के यौन शोषण जैसे मामलों से निपटने के लिए शुरू किया गया है। देखिए दोस्तों, अभी हाल ही में राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो की एक रिपोर्ट आई थी। इस रिपोर्ट के अनुसार राजस्थान जो है ये मानव तस्करी के मामले में छठवें स्थान पर है, ठीक है। लगभग इन्हीं कुछ बातों को ध्यान में रखते हुए इस अभियान की शुरुआत की गई है। इस अभियान का नेतृत्व जो है ये कैलाश सत्यार्थी चिल्ड्रन फाउंडेशन और राजस्थान पुलिस के द्वारा किया जा रहा है, ठीक है। और दोस्तों ये अभियान शुरू किया है राजस्थान ने। तो जो राजस्थान है इसकी राजधानी है जयपुर, ठीक है। जयपुर को जो है गुलाबी शहर यानी कि पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। और पूछा जाता है कि जयपुर शहर के संस्थापक कौन है, तो महाराजा सवाई जयसिंह जो हैं ये जयपुर शहर के संस्थापक हैं। और जयपुर शहर के वास्तुकार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो वास्तुकार कौन है?
विद्याधर भट्टाचार्य हैं, ठीक है। संस्थापक आपको याद रखना है महाराजा सवाई जयसिंह हैं और इसके वास्तुकार जो हैं विद्याधर भट्टाचार्य, ठीक है। और राजस्थान के सीएम कौन है? तो अशोक गहलोत हैं। यहाँ के राज्यपाल कौन है? तो कलराज मिश्र हैं। और यहाँ के वर्तमान में चीफ जस्टिस यानी कि मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो इंद्रजीत मोहंती हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, कोई भी राज्य हो, अभी रिसेंटली जैसे NTPC के एग्जाम चल रहे हैं, वहाँ पर हर हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन राज्य और मतलब सीएम, कैपिटल और वहाँ के गवर्नर या फिर चीफ जस्टिस से पूछा जा रहा है। तो जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ ये आपको जरूर याद रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वाई एस आर पेंशन कनुका योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? तो दोस्तों वाई एस आर पेंशन कनुका योजना जो है इसकी शुरुआत की है आंध्र प्रदेश सरकार ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। इस योजना के तहत जो है वृद्धों को घर घर जाकर पेंशन दी जाएगी, ऐसे में भ्रष्टाचार भी नहीं होगा। और ये योजना किसने शुरू की है? तो आंध्र प्रदेश ने शुरू की है। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है। यहाँ के सीएम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी और यहाँ के गवर्नर कौन है? तो विश्वभूषण हरिश्चंदन जो हैं ये यहाँ के गवर्नर हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में झारसुगुड़ा हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो देखिए दोस्तों, जो झारसुगुड़ा हवाई अड्डा है सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ये किस राज्य में स्थित है, तो ये उड़ीसा में स्थित है, ठीक है। और इसका नाम बदलकर वीर सुरेंद्र साई हवाई अड्डा रखा गया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, कह रहा है कि 19वें एशियाई खेलों का आयोजन 2022 में किस देश में किया जाएगा? तो देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि 19वें राष्ट्रीय जो एशियाई खेल हैं इनका आयोजन कब किया जाएगा? तो 2022 में किया जाएगा, ठीक है। और चीन के हांगझो में इनका आयोजन किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ये तो हमने बात करी है 19वें एशियाई खेलों की। यदि हम बात करें कि जो 20वें एशियाई खेल हैं ये कब होंगे, तो ये होंगे 2026 में, ठीक है। और ये कहाँ पर होंगे? तो ये जापान के नागोया शहर में होंगे, ठीक है। और इसके पहले जो 18वें एशियाई खेल आयोजित हुए थे ये कब हुए थे? तो ये हुए थे 2018 में। और किस देश में हुए थे? तो इंडोनेशिया के जकार्ता में इनका आयोजन किया गया था, ठीक है। और यदि हम बात करें दोस्तों कि जो पहले एशियाई खेल हैं इनका आयोजन कब किया गया था, तो 1951 में इनका आयोजन किया गया था। और कहाँ पर किया गया था? तो न्यू दिल्ली में इनका आयोजन किया गया था। ये सारी बातें आपको याद रखना है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर नोट डाउन भी कर सकते हैं। मैंने एक क्वेश्चन से अधिक फैक्ट बताने की कोशिश की है और मैं कोशिश करता हूं कि बहुत कम समय में अधिक फैक्ट आपको बताऊं, बीच में वीडियो के बीच में बिना किसी बकवास के आपको अधिक पढ़ाने की कोशिश करूं, मेरी यही कोशिश रहती है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं अपने प्रीवियस वीडियो से। कह रहा कि इंदिरा गांधी पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए दोस्तों, मैंने दो तीन बार इसको बताया है।
जो इंदिरा गांधी पुरस्कार है वो अलग है, ठीक है, और जो इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार है वो अलग है। तो यदि आप मेरे सभी वीडियो डिटेल में देखते हैं तो इंदिरा गांधी पुरस्कार के बारे में आप डिटेल में लिखें और इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार इसके बारे में आप लिखें कि इंदिरा गांधी पुरस्कार किसको दिया गया है और इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार किसको दिया गया है। तो thank you दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें अपने दोस्त अपने भाई बहनों के साथ, और आपके मोबाइल में आपके व्हाट्सएप में जितने भी स्टडी से रिलेटेड ग्रुप हों सभी ग्रुपों में इस वीडियो को शेयर करें। जो नए स्टूडेंट हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। और देखिए दोस्तों, इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए Current Affairs के Gk GS computer science सभी के मैं वीडियो बनाता रहता हूं। तो यदि आप चाहें तो हमारे पुराने वीडियो देख सकते हैं प्लेलिस्ट को विजिट करके। प्लेलिस्ट की लिंक जो है यहाँ पर आई बटन में आपको मिल जाएगी या फिर नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो कहीं से भी आप हमारे पुराने वीडियो देख सकते हैं। या फिर दोस्तों अभी आपको स्क्रीन पर तीन महत्वपूर्ण वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को ज़रूर देख लें। Thank you दोस्तों, मैं मिलता हूं आपको किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।